आपका इस वीडियो में तो आज से हमारी जो जंक शुरू हो रही है वो calculation के खिलाब है आज से क्या है वो चलती रहती exam तक मैं खाली आपकी एक दिन मदद करने वाला हूँ और आपको जब तक आपकी exam न हो जाए जब तक आपका selection न हो जाए तब तक आपको calculation पर काम करते रहन है क्योंकि calculation में calculation का इतना रोल है एक्जाम में कि आप मतलब प्री जो है 60 परसेंट इसी पर depend करती है आपकी calculation कितने strong है अगर आपकी calculation strong नहीं है मतलब आप प्री से वे से भार हो क्योंकि हमारे पास में सोचो आप खुद सोचो हमारे पास 100 question आ रहे है और वो हमें 60 minute में बना रहे है बनाना है मतलब एक मिनिट भी नहीं मिलता हमें question solve करने के लिए और 25 question आते ह आप examiner क्या कर रहा है unit digit भी सेम कर दे रहा है calculation ज़रूरी नहीं में में आप कभी-कभी पानी पूरी खाने गए भईया दोस्तों के साथ में और उसने कहा आप मुझे 70 रुपी दे दो और मैं आपको 2 रुपे रिटेन कर दूँगा आप मुझे 5 रुपे वापस दो इसी में बना नहीं कुछ अब वहीं पर अपना सवाल बन गया है examiner क्या करता इनी सारी चीजों में डूंडते डूंडते जा रहा कहीं पर बीवी को शोपिंग कराने लेगा मौल में उसमें 100 रुपे दिये उसमें 50 रुपे वापस दे दिये बीवी के रिए मुझे 25 रुपे दो मैं वह खरित के लेकर आती हूं वही चीज प्रॉपे ट्लोस में बना के उसमें डाल दिया परसंटेज में बना के डाल दिया चीजे वही रिपीट होती है और आज मैं मतलब exam के question भी लेकर आया हूं कि ऐसा नहीं कोई भी calculation के tricks में आपको बता रहा हूं और आपको लग रहा है क कुछ भी बता के चले जा रहे है तो exam में हम तो apply नहीं कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं भाई सभी apply होते हैं कहां apply होते हैं वह भी मैं बताऊंगा कैसे questions आते हैं इस पर ठीक है तो calculation का अपन आज शुरू करेंगे अगर आप serious experiment है सच में तैयार ही कर रहे है चाहाई S.S.C की क हम एक से लेके 25 तक table पता होना चाहिए इसका कोई substitute नहीं है और table ऐसा नहीं कि अगर 144 मेरे दिमाग में आया तो आपको यह पता होना चाहिए कि 12 x 12 भी होता है 16 x 9 भी होता है 18 x 8 भी होता है 24 x 6 भी होता है इस प्रकार से 1 से 25 तक का table यह ही है अगर मेरे 119 पूछ लिया है तो आपके दिमाग में total तुरंत यह आना चाहिए कि 17 x 11 होता है वहना मतलब नहीं है फिर calculation का एक से 25 टेबल दूसरा एक से 25 तक square और दूसरा तीसरा एक से 20 तक cube ठीक है यह होई हमारी arithmetic भी बात advance की बात करूँगा नहीं कि आपको पाइथागोरियों ट्रिपलेट बता नहीं जी परसेंटेज की हो परसेंटेज के fraction भी आपको याद होना चाहिए लेकिन परसेंटेज के जब अपन पार्ट पड़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा और आज यह मैं बस खाली यह बता र आई इनको लेके बेटोंगे और इनको मैमोरास करने की कोशिश करते रहो गयं याद करने का सिंपल सा तरीका है आप इनको डेली लिखो डेली बस खाली लिखो कुछ मत करो एक हपते के बाद एक हपते क्या तीन दिन के बाद ही आप पाएंगे कि आपको याद होना शिरू हो गए क्योंकि बताओ टेबल में 10 तक तो आपको पता होगी टेबल 11 तक भी पता होती है 12 सी याद करनी कुछ लोगों को बस खाली 10 तक ही पता होती है कुछ लोग होते हैं इंटेलियर उनको 20 तक पता होती है बस खाली वो जो प्राइम नंबर वाले पहाणे उनमें अटक जाते हैं जैसे 17 का होगा, 19 का होगा, 23 का होगा इनमें थोड़ी सी समझ चाती है लेकिन आगर आपको कुछ भी नहीं आता मैं मान के चल रहा हूँ, आपको कुछ भी नहीं आ रहा भई तो आपको क्या करना है, बस खाली इनको लिखना है आपको कुछ नहीं लगेगा मुश्किल से मुश्किल 30 मिनिट लगेगा 30 मिनिट लगेगा और आपको ये एक हपते के अंदर याद हो जाएगी लेकिन ऐसा नहीं करना है कि जब याद हो गई तो आप इनको लिखना छोड़ दो जब याद हो जाए उसके बाद भी लिखते रहो अपने को इसमें राइटिंग जमागी नहीं लिखने हैं कोई मेरी एक बहुत में डिजाइन से बनाऊंगा पांच में ऐसे उसकी पूच लिंपी कर दूँगा चेको में कुछ नहीं बस काली रफ कोपी में लिखो और आपको पता चलना चाहिए कि आपने लिखा है तो चलिए शूरू करते हैं पेले आपको में बता देता हूँ कि आपन इस वीडियो में क्या-क्या पड़ेंगे आप क्या-क्या सीखेंगे सबसे मिन चीज तो में मुल्टिप्लिकेशन वाली ट्रीक होती है क्योंकि वही सबसे मुश्किल होती है एडिशन वगेरा तो सब नॉर्मल लोग कर लेते हैं गटा भी लेते हैं और इनका इतना रोल भी नहीं है जोडने वगेरा का में चीज किसका है मल्टिप्लिकेशन का है दुसरा किसका है भाग देने का है तो भाग देने में तो इसी कोई समझ से है नहीं कि आप भाग दे रहें तो मल्टिप्लिकेशन से भाग देना बन रहा है अगर आपको मल्टिप्लिकेशन आता है तो आपको भाग देना है डिविजन भी आ जाएगा तो मैंने मल्टिप्लिकेशन के क्या क्या निकाला है कि जो 100 नंबर के नियर है सो के नियर है उन नंबर का multiplication कैसे करेंगे दूसरा magic of 9 9 से गुणा कैसे करेंगे 99 से कैसे करेंगे 99 से गुणा कैसे करेंगे उसके बाद क्या है multiply by 5, 25, 125 अब 5 का 25 का और 125 का multiply तो अपने हर जगा देखा होगा जैसे rate अगर 4% आ गई फिर 4 है उनका multiply कैसे करेंगे उसके बाद फिर 101 और 1001 से multiply कैसे करेंगे उसके बाद फिर common multiply भाई जिसे किसी में कोई भी trick नहीं लग रही है जैसे मान लो 28 into 32 आ गया अब इसको कैसे करना है वो भी अपन सीखेंगे ठीक है उसके बाद अपन सीखेंगे division की trick में कि 5 से 25 से 125 से division केसे करना है और 15 सी division केसे करना है उसके बाद फिर अपन square के tricks देखेंगे और cube के tricks देखेंगे मुझे नहीं लगता इसके बाद कुछ calculation में बचेगा कुछ छोटा मोटा कुछ बचेगा तो अपन वो जैसे अगर वो टोपिक में बता रहा होता हूँ वहीं पे calculation के trick भी बताता हूँ अगर आपने देखा हो नेरी पुराने वीडियो को उसमें मैं बताता हूँ कि कैसे यहाँ पे calculation के trick काम कर रही है कैसे यहाँ unit digit लगेगा कैसे आप इसे option से उड़ा सकते से कैसे आप multiplication देखके कि 11 का multiple है 7 का है 13 का है कैसे कहा use हो सकती और कहाँ पे आपको proper method ही लगानी पड़ेगी यह सारी चीजे में अपने वीडियो के अंदर बताता हूँ ठीक है तो चलते हैं पहले concept पे चली तो पहले concept पे चलते हैं अपन पहले concept क्या है कि जो ऐसे number जो 100 से कम है और कुछ अधिक है उनका multiplication अपन कैसे करेंगे मतलब 100 के आसपास वो लाई कर रहे है जिससे इसको देखे अगर आपन पहले question को क्या दिया है 102 into 108 दिया है तो पहले देखो यह 100 से जादा है यह कम है जादा है कितना जादा है 2 जादा है और इसको देखो यह 100 से जादा है यह कम है यह भी जादा है और कितना जादा है 8 जादा है ठीक है उसके बाद अगर इसका मुझे multiplication लिका आलना है तो क्या करना पड़ेगा पहले में pen change कर लेता हूँ ताकि आपको clearly समझ में आए क्या करना पड़ेगा 2 into 8 2 into 8 कितना होगा मेरे पास में 16 मैंने क्या किया कि ये 100 से जितने ज्यादा नंबर है उनका multiply कर दिया तो 2 into 8 करूँगा कितना आजाएगा 16 उसके बाद में cross में इनको जोड़ देना है क्योंकि ये ज्यादा थे इसलिए क्या कर देंगे जोड़ देंगे या तो 108 में 2 को जोड़ दो या फिर 102 में 8 को जोड़ दो दोनों में से एक काम कर दो और जोड़ के लिख दो कम है फिर से वही चीज अपलाई करेंगे यहां भी कुछ नहीं बतलेगा 8 into 4 कितना हो जाएगा मेरे पास में 32 ठीक है फिर से सेम वही cross में आप इनको घठाना पड़ेगा अब ये सो से क्या है कम है तो इनको घठा देंगे तो 92 में से 4 घठा दो या फिर 96 में से 8 घठा दो कितना आजाएगा मेरे पास में 8832 ठीक अब इसको देखेंगे अब यहां पर ये क्या है एक कम है एक ज्यादा है इसको कैसे सोल करेंगे 91 सो से कितना कम है वही 9 कम है और 102 कितना कम है 2 जादा है तो यहाँ पे थोड़ी सी अलग method होगी क्या method होगी, वो देखते हैं अपन यह जो बड़ा number है, 100 से जो बड़ा number है 102, इस में से मैं घटाओंगा जो, यह 100 से कम number है 100 से कितना कम है 100 से 9 कम है, तो 102 माइनस कितना कर दूँँ हमे 9 कम कर दूँगा, क्या किया मैंने, जो बड़ा नंबर है, उसमें से वो घटाना है, जो छोटा वाला नंबर, सो से जितना कम था, वो आली संक्या घटा देंगे, तो 102 माइनस कितना करते हैं मैंने, 9, ठीक है, उसके बाद, इसे डंडा खिचिंगे, उसके बाद यहाँ पर क्य मैंनस का 18, ठीक, अब यहाँ पर जो आ गया, इसको कैसे लिखेंगे, बस में चीज यही है, इसे में खिल, अब यहाँ के बाद अपना अंसर आ जाएगा, इसको लिखूँगा, मैं 93 में से एक कम करके, कितना, 92, और इस 18 को 100 में से घटा के लिखूँगा, ठीक है, या फिर कोशन एको लेते हैं, जैसे मैंने कहा, यह 4 नंबर में यहाँ लिख दे रहा हूँ, जैसे मैंने कहा, इसका कलर चेंज करके लिखेंगे, ताकि ज्यादा के लिखूँगा, जैसे मैंने आपको कहा भई, कि 93, इसका मल्टिप्लाइए मुझे करके बताओ, 105 के साथ, ठीक है, पहले यह देखो, कि कितना कम और कितना ज्यादा है 100 से, तो मैंने कहा, कि जो 93 है, वो 100 से कितना कम है, वो कम है, 7, यह दीखेगा नहीं, यह कितना कम है, 7 कम है, 100 से कितना कम है, 7 कम है, और यह कितना ज्यादा है, यह ज्यादा है, प्लस 5, तो मैं क्या करूँगा, 105 में से कित हो जाएगा minus 35 तो 105 minus 7 जाएगा, इसमेill से कितना बचेगा मेरे पास में, बचाओ, यहाँ पर बचेगा मेरे पास में 98, और यहाँ पर ही कितना है, minus 35 है, अब मैं क्या सो में से गटा के लिख देंगे, müssen 35- 35 कितना हो तो कोई समस्या होगी नहीं कि अगर दोनों जादा है दोनों कम है जो समस्या हो रही है मैं वो किसमे हो रही है एक तो जो सो से कम है एक सो से जादा है और अधिकतर 9 कम थी, तो मैंने उसमें से 102 में से माइनस कर दिया, उसके बाद क्या करना है माइनस का 9 इंटु 2, जो अपन यहाँ पर multiply कर रहे थे, वह multiply यहाँ पर करना है बस इतनी सी बात थी, उसके बाद 93 से एक कम लिखा, मैंने 92 और उसको 100 में से घटा के लिख दिया ठीके, clear हो रहा होगा आपको आप जितनी ज़्यादा इनकी practice करते जाओगे उतना ही ज़्यादा इसमें मज़े आता जाएगा calculation का ऐसा ही है आपको एक समय के बाद मज़े आना शुरू हो जाता है क्योंकि आप बड़े-बड़े calculation को चुटकियों में अगले concept की और चल रहे है अगला concept क्या है अगला concept नहीं question को है इसी concept पर जो सो से अपने अभी देखा है कि सो के नियर जो number होते हैं उनका multiply कैसे करते हैं जैसे यह जो question आया है अपना 2023 की question है ज्यादा पूरा ना नहीं 1997 में है 2023 की question इसमें क्या पूचा था उन्होंने कि गिजरे उसका जो mark price है वो 9400 था और दुकानदार इस पर 4% की चुट दे रहा है अगर आपने profit and loss पढ़ा है तो इसका मतलब क्या है कि अगर अंकेत मुलूली पर 4% की चुट दे रहा है तो यह 20 से 20 cancel हो गया 94 into कितना आजाएगा 96 यह देखो यह कितना कमे minus 6 कमे यह कितना कमे minus 4 6 कितना हो जाएगा भई 24 उसके बाद cross में घटाना है तो कितना आजाएगा 90 24 तो 9,024 इस सवाल का उत्तर होगा कौन सो option 2 option इस सवाल का उत्तर है तो ऐसा नहीं है कि जो ट्रिक से वो काम नहीं आती बस काली हमें एक्जाम में याद नहीं आती और एक्जाम में याद ना आने का कारण क्या है lack of practice जितनी ज़्यादा हम प्रेक्टिस करेंगे उतने ही ज़्यादा हमारे दिमाग में चीजे store रहेगी क्योंकि कुछ जैसे होता है कि हम नए नए लोगों का नाम तक बूल जाते है क्योंकि हमने उनको ज़्यादा बार देखा ही नहीं लेकिन हम अपने जो बचपन के दोस्ते हैं उनके नाम तक नहीं बूलते हैं उनके जानते हैं उनके निकनेम भी जानते हैं, जो कि हमने दस बारा रखे हुए हो थे, वो भी जानते हैं, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हमने क्या किया हुआ है, उनके नमर रटे हुए, बार-बार उनको देख रहे हैं, बार-बार उनको बोल रहे हैं, बार-बार उनको बोल रहे हैं, बार-ब बार टाइप किये, उसके बाद आ गया, क्योंकि मैं सर्च करने आला साथा, तो डारेक्ट है इसा करता था कि किसी के नमबर 8085 से स्टार्ट है, तो मैंने 8085 लिखा और उसका नाम आ गया, और कभी-कभी ऐसा हो जाता थी, कि मैं डारेक्ट पूरे नमबर टाइप हो जाता था, उसके बाद mobile उसका नाम सज्रिश करता था ठीक है तो क्या करना है हमें बार-बार लिखके देखना है बार-बार practice करनी है अगला क्या है 9 का जादू 9 का जादू क्या है बई जैसे अगर मुझे 9 into 8 करना है सभी को पता है बहत्तर है लेकिन अगर बड़ी संख्या आ गए जैसे मेंने का 739 into 9 करना है तो इसमें हमें समझ्या होगी तो इसकी में आपको डारेक्ट्रिक बता रहा हूँ और 9 का multiply करना का काम आता है जैसे हमें 10% का discount दिया हो 10% का loss दिया हो तो वहाँ पर एक बटे 10 मतलब 9 का multiple हमें चेक करना होता की नहीं होता है और कभी-कभी examiner क्या कर देता है आजकल तो पहले हम क्या करते थे कि बढ़ी digital sum का use कर लो लेकिन अभी digital sum सभी का same देता है तो इसका केसे करेंगे 9 into 8 करना है तो पहले एक बात बताओ और 8 से एक कम चोटी संक्या कुन सी है तो आपने कहा 7 होगी 8 से एक कम कितनी होगी 7 होगी फिर जो भी number आया है इसको 9 में से minus कर देना है तो क्या number आया अपने पास में 7 आया तो 9 में से 7 minus करूँगा कितना हमें में 72 कितना हमें 72 इसका एक और example बताता हूँ, जिसे यहाँ पर दूसरा लिका मैंने, जिसे मैंने लिका 78 into 9, इसका कैसे करेंगे, 78 का just एक छोटा नंबर, कितना आजाएगा मेरे पास में, 77, और इस 77 को क्या करना है अपने पास में, 9 में से माइनस करना है, लेकिन यह थोड़ा सा दूसरा concept जाएगा, जो कि मैं यहाँ समझाओ, अभी रुक जाओ, इसको अभी अपन थोड़ी देर बाद देखेंगे, अभी आप यह देखो, कि जहाँ, यह वाले डिजिट, और यह वाले डिजिट, अपने पास में सेम है, जैसे यहाँ भी एक डिजिट थी, और एक डिजिट यहा जाएगा मेरे पास में, 686, और जो भी नंबर आया है, उसको 9 से निन्यावे में से क्या करना मुझे, घटाना है, तो 9 में से 6 जाएगा मेरे पास में, कितना बचेगा, लास्ट रस से लिख क्या आना है, 9 में से 6 जाएगा 3, उसके बाद 9 में से 8 जाएगा 1, फिर से 9 में से 6 जाएगा, कितना बचेगा, मेरे पास में 3. यहाँ पे देखेंगे, यहाँ भी कीछी है? समान है. तो 15 into 99, 15 से एक कम कितना जाएगा, देख कितना जाएगा, मेरे पास में 57, और 57 को 99 में से घठाना है, तो 9 में से 7 जाएगा, 13, और 9 में से 5 जाएगा, 15, अब यहाँ पे देखो यहाँ पे डिजिट कम है इधर 9 वाली और इधर ज़्यादा है यहाँ पे यह वाली कम है और यह वाली ज़्यादा है तो अगर 9 ज़्यादा है तो उससे हमें फरक नहीं पड़ेगा लेकिन अगर 9 कम है तो उससे फरक पड़ेगा जैसे अब हमारे पास में 9 जादा है तो उससे फरक नहीं बड़ेगा सेम ट्रिक लगा दो जैसे मैंने क्या कहा था कि इनसे एक चोटी नंबर संक्या लिखनी है तो 37 में से एक जाएगा कितना बचेगा मेरे पास में 36 और उसके बाद इसे 9 में से गटा देना है तब एक बात बताओ अगर में यहाँ पे 999 में है और मुझे क्या गटाना है? 36 गटाना है तो कैसे गटाऊँगा? इसके आगे एक 0 लगा लो 9 में से 3 जाएगा 6, 9 में से 7 जाएगा, क्तना बचेगा 2, टीक है? जेसे एक को लिखा में ने एक ये लिख दिया, 62 into 99. तो इसको कैसे सोलू करूँगा मैं, 61 10 लगा दिया 9 में से 0 जाएगा 9 ही बचेगा 9 में से 6 जाएगा 3 और 9 में से 2 जाएगा कितना बचेगा मेरे पास में 7 बचेगा ठीक है तो यहाँ पर digit कम हो हमें फरक नहीं पड़ता लेकिन यहाँ पर फरक पड़ता यहाँ पर फरक नहीं पड़ता अगर examiner यह देखे भईया इधर नो जादा है और इधर digits कम है तो आप बोल देना मुझे फड़क नहीं पड़ता मुझे फड़क नहीं पड़ता अब इना आरोडा सुनाओगा 389 इंटो 900 अन्यान में और यहाँ पर कितना कर रहेते हैं अपन पांसो सत्यासी इंटो निन्यान में अब इसको क्या के से करेंगे इसके ट्रिक थोड़ी सी ध्यान से देखना जैसे अपने पास में जो भी नंबर इनके पास में जो फर्स्ट डिजिट है उसको भी माइनस करने जैसे यहां पर कितना है पांच तो इसको भी मैंने माइनस कर दिया पांच से उसके बाद जो जितनी पी संक्या बच्ची हुई है जितनी पी संक्या जैसे यहां पर 587 इनको सब को किस में से माइनस कर देंगे 9 में से माइनस कर देंगे तो पहले ते गठा लेते हमाना कितना बचेका यह ड़ीज़ेगा यह, 5806, इसको लिखने की जरुभत यह यह यहापी लिखते हैं पर यह ड़ीज़ेगा अपने 5 में, 587-6 मतलब 581 यह बच जाएगा उसके बाद में इसका तो यूज कर लिया आपने इसको घटाएंगे आपन किस में से घटाएंगे इसको इसको घटाएंगे आपन 9 में से तो 9 में से 8 जाएगा कितना बचेगा 1 और उसको घटा देंगे 10 में से 10 में से 7 जाएगा, कितना बचेगा, 3 मैं इसको वापस explain करता हूँ क्या किया है मैंने, जो number है उसमें से 1 तो minus करी रहे थे और 7 में इसका first digit minus कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा मेरे पास में 587 minus 1, minus 5 मैं जाएगा 587 minus 6 कितना जाएगा मेरे पास में 587, यह 3 digit मैंने यहा लिख दी, अब इस 5 का काम खतम हो गया अब क्या करना है, इस 8 को 10 में से minus करना है, और इस 7 को 9 में से minus करना है, 8 को 10 में से minus करना है, और 7 को 9 में से, तो 10 में से, अपने पास में 8 जाएगा, कितना बचेगा, sorry, इसको 9 में से minus करना है उल्टा बोल रहा हूं में इस वाली digit को 9 में से minus करना है और इस वाली digit को 10 में से minus करना है ठीक है तो कितना जाएगा 9 में से 8 जाएगा 1 बचेगा और 10 में से 7 जाएगा कितना बचेगा 3 एसा ही एक और अपने पास में जो Example है, उसको मैंने लिया है, मैंने क्या कहा, जिसे 38, 7, 9 है, इस में से 1 minus करना है, और 7 में इसका first digit, क्या है, 3 है, minus कितना कर दूँगा, मैं 3, उसके बाद में, क्या लिखेंगे अपन, इन दोनों को 9 में से minus करेंगे, और last digit को किस से minus करेंगे, 10 से, तो 9 में से 8 जाएगा, कितन बचेगा, 2 बचेगा, 10 में से 9 जाएगा, कितना बचेगा, मेरे पास में, 1, तो 8, 29 में से 4 जाएगा, मेरे पास में, कितना बचेगा, 3, 8, 7, 5, और 7 में, 1, 2, 1, clear हुआ, कैसे करना है, 9 से multiply, जब 9 अपने पास में कम हो, और digits जादा हो, तो आपको ए वाली टिक्स लगानी ह आपको इसी में समझे आएगी, बाकी तो असान सी अपने उबस खाली 9 से minus करना था, ठीक है, अगले concept की ओर चलते हैं, अगला concept क्या है, कि 5 से 25 से या फिर 125 से multiply किसे करेंगे, आप क्या करते हैं, कि 68 इंटो 5 direct, या तो इस अगलों के पेले, 6 में multiply करो 5 चंग 30, और से बास 8 म हो जाएगा मेरे पास में 340, लेकिन इससे भी असान तरीका में बताता हूँ, अगर आपके पास में multiply कर रहे हैं 5 से, 25 से, या फिर 125, मतला last digit 5 आ रहा है, तो उसको कोशिश करो कि आप 0 बना लो, जितने जादा आप 0 बना पाओगे, उतने ही जादा आप खायदे में रहोग तो में किवल 1 0 बना सकता हूँ, अगर मेरे पास में 25 से, तो में maximum 2 0 बना सकता हूँ, अगर मेरे पास में 125 से, तो में maximum 3 0 बना सकता हूँ, और अगर मेरे पास में 625 से, तो में maximum 0 बना सकता हूँ, 4 0 बना सकता हूँ, अब आपको यह पता होना चाहिए, कि 0 कब बनता है, मेरे लिए आसान है जिसे अगर मुझे 5 लोगा मैं तो मैं 2 से ही multiply करूँगा तो 5 इंटू 2 हो जाएगा तो मेरे पास मैं कितना बंजाएगा 10 अगर मैं 25 से multiply कर रहा हूँ तो अब अगर मैंने 2 से multiply कर दिया 25 में तो 50 बना लेगा फिर से 5 और अगर मुझे उसको क्या करना है और आसान करना है तो मैं क्या करूँगा 2 की पावर 2 से multiply कर दोँगा जैसे जैसे 5 की पावर बढ़ेगी वैसे वैसे हम क्या करेंगे 2 की power भी बढ़ा देंगे जैसे अगर मुझे 5 की power 1 है इसको 1 0 बनाने तो 2 into 2 की power करना पड़ेगा 1 उसके पाद यहाँ पर देखो 25 है 25 मतलब 5 की power 2 तो मुझे क्या काई से multiply करना पड़ेगा 2 की power 2 से क्योंकि यहाँ power कितनी हुई यहाँ पर 125 है तो मैं क्या करूँगा 125 है तो मतलब 5 की power 3 तो मैं क्या कर दूँगा 2 की power 3 कर दूँगा जोला समझते से जैसे मैंने क्या कहा 68 को मैं 5 से multiply कर रहा हूँ color change करते हैं बहुत हो गया इसका जैसे मैंने कहा 68 को 5 से multiply कर रहा हुँ और 60 को अगर 5 से multiply करना है तो मुझे क्या बनानी जीरो बनानी है मतलब में इंटू कितना करूँगा दो करूँगा अब ये एक्स्टरा दो जू आया है अब गणित का भई उसूल है जो आया है वो जाएगा जिंदिकी का भई उसूल है तो इसको मुझे क्या करना पड़ेगा इसको replace with करना पड़ेगा ताकि इसके आने से जीवन में कोई प्रभावना पड़े तो बटे में क्या कर दूँ में 2 कर दूँगा तो 2 बटे 2 कोई फरक नहीं पड़ेगा तो इस कितना मनेगा 5 इंटू 10 5 इंटू 2 10 बन जाएगा उसका आदा कर दूँ साथ में 0 चिप का दो तो 68 था 68 का आदा कितना कर दूँगा में 34 और 7 में 0 जैसे मैंने कहा कि अगर मुझे 36 इंटू 5 करके दिखाओ तो 36 का आदा कितना 18 साथ में 0 मैंने कहा आपसे 58 into 5 करके दिखाओ तो 58 का आदा कितना 29 साथ में 0 कितना आ जाएगा दो समग पर ठीके कर पाओगे तो यह हो गया मेरा 5 से multiply अब जिसे मैंने कहा कि मुझे 25 से multiply करना है तो 25 से multiply करने के लिए मैंने अभी आपको क्या बताया था कि आपको 0 बनानी है तो क्या करना पड़ेगा 2 की पावर 2 करने पड़ेगी मतलब 84 into मुझे 25 करना है अब इसको आसान बनाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा 4 बटे 4 से multiply कर दो तो कितना बना लेगा 25 चोग 100 दो 0 बनाएगा इस बार 2 0 बनाएगा और 4 से घर में इसको काट होंगा तो कितना बनेगा मेरे पास में 21 तो कितना आजाएगा अंसर बाई 210 तो अगली बार क्या करेंगे हम कि 4 से भाग देके अगर 25 से गुणा करना है तो 4 से भाग देंगे और 2 0 चिप का लेंगे जैसे मैंने कहा आपसे कि 96 into 25 करके बताओ तो क्या करूँ मैं 4 से भाग द तो 24 में 4 से भाग देंगे कितना बचेगा अच्छे और 7 में 2 0 से 600 अगला देखो यहां पर क्या है 125 मतलब 5 की पावर 3 मतलब मुझे क्या एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा 2 की पावर 3 तब जाके मेरे पास में 0 बनेगी तो 152 इंटो कितना करूँगा में 125 लेकिन एक्स्ट्र 161,000 तो मेरे पास में 3 0 एक्स्ट्रा लग जाएगी तो अगली बात जब भी मुझे 125 से मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा अगर मुझे 125 से मल्टिप्लाइ करना है तो क्या करूँगा मैं 8 से भाग दूगा और 3 0 एक्स्ट्रा लगा दूगा जैसे अगर यहां पे अब आपक ать करूँगा किशतना बच 이 का 49 मतलब मर भुआइट करना थोड़ा कटिन हो जाएगा अगर आपको चार से भाग muzli करना उस नंबर को दो बार आधा करो जैसे मेने 9tea को एक बार आधा किया कितना बचे का 49 और 49 को फिरसे आधा करूंगा कितना बचे का मेरे पास मिए 14.5 च 20.5 में में कितने का multiply कर रहा था 100 का multiply कर रहा था तो कितना आ जाएगा है 2450 क्योंकि एक 0 से multiply किया एक point इदर खी सकिया साथ में 0 आ गए 103 के साथ में 125 का multiply करना है मतलब मुझे कितने का बाग देना है एक 103 बटे 8 और 125 इंटो 8 कितना बन जाएगा मेरे पास में 1000 तो 103 बटे 8 कितने बार जा रहा है 12 बार तो एक जाएगा और 7 में कितना बच जाएगा मेरे पास में 7 तो 7 बटे 8 अपने percentage में friction पढ़ी होगी कि 7 बटे 8 का मतलब होता है आपके पास में 87.5% होता है 7 बटे 8 का मतलब और यहाँ पे percentage नहीं मतलब 2 0 और लग जाएगी तो 12. कित एक हजा तो कितना जाएगा 12,875 कितना जाएगा 12,875 अगर यह समझ में ने आए कि मैंने 7 बटे 8 कैसे किया तो यह देखो कि 8 से मेंने multiply कि भाग दिया था कितना आगया था 12 और 7 में कितना था 7 बटे 8 यह वाली fraction बनी percentage में 1 बटे 8 का मतलब कितना होता है 12.5% कितना होता है 12 12 उसी का साथ गुना किया मेंने मतलब 7 बटे 8 मेरे पास में कितना होगा 13.5% यह होगा लेकिन यहां पर क्या लगा है percentage का मतलब क्या होता है मेरे पास में बटे में 100 तो 13.5 में अगर में 100 का भाग दूँगा तो यह क्या बनेगा 0.875 यह बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा इसलिए मैंने क्या किया डारेक्ट लिग दिया 12.875 इंटू 1000 जो आंसर बन गया मेरे पास में पीछे कैसे हो गया इसको मिटा रहा था है ठीक है तो 5,25 यह 125 जो भी आएगा आप उससे multiply कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे अब तो कर पाएंगे आगे चलते हैं आगे मेरे पा करो कितना होगा 42 उसके बाद 7 का आठ में multiply करो कितना हो जाएगा फिप्टी सिक उसके बाद जिए लास्ट की यूनिट डिजित है कितनी है उसको ऐसा किसा लग लो उसके बाद फिर 5 का जो अगला नंबर है उसके साथ उसको जोड़ दो 5 के साथ अगला नंबर क्या है पांच और दो, साथ हो जाएगा, यह दोनों यूज हो गए, इनका कोई काम नहीं है, अब चार के आगे कुछ नमबर है, नहीं है, तो चार को ऐसा किसा लिख दो, 476 हो जाएगा, फिर से इसको में देखो, जैसे यह तीन डिजिट का नमबर है, अगर मैं साथ से मल्टिप्ला कर रहा हो, साथ एक हम साथ में करूगा, फिर एक मैं करूगा, कूतना बने हında, फिर साथ में करूगा यहां सिके रख़ें वाद क्या पास में चार के आगे ग्मार करना ऑफ गुषाया जा 12 का, 2 हासिल कितना आजाएगा मेरि पास में, 1 इसके बाज 4 के आगे क्या है? 6 6 और 4 हाइए, 10 एक हासिल का चा जाएगा, 11 हासिल कितना है फिर से? eक आया 7 और 5 बारा क्योंकि यह दोनों को 8 हो गया था फिर से इन दोनों को 8 कर दो 7 और 8 12 12 और कितना 13 तो 13125 सवाल का पत्र होगा ठीक है अगर ना मानो तो केल्गुलेटर में करके देख ले ना कि कुछ भी बता के चला जा रहा है एसा नहीं है ठीक है करते रहो 11 से मल्टिप्लाइ करना तो सभी ने सीखा होगा अगर नहीं सीखा है तो मैं कुछ नहीं किया सकता हूं आपके लिए बस दो मिनिट का मौन रख सकता हूं नहीं सीखा है तो यहां भी देख सकते हो मौन क्यों रखेंगे आपके लिए मौन रखेंगे आप तय चले हम पे रिड डाल रहे हैं, देखो 89 into 11 कर रहे हैं, कुछ नहीं करना इसमें भी पहले unit digit देखो, unit digit क्या है, 9 है, तो ऐसी कैसी लिख ले नहीं है, उसके आगे जो number है, उससे 8 कर दो, 8 और 9 कितना, 17, 17 का 7 लिखेंगे हैं, 8 के आगे क्या है, 0 है, तो 0 और 8 कितना जोड़ द एक, 7 और 1, 8, 8 और 1, 9, तो 925 इस सवाल का उत्तर होगा, अगर मैंने 1957 into 11 किया, तो क्या करूँगा, unit digit ऐसी कैसी, 7 लिखा, 7 के आगे क्या है, 5, 7 और 5, 12 का 2, हासिल 1, फिर 5, 9, 5, 14 और 1, 15 का 5, हासिल कितना, 1 का जाएगा, 9 और 1, 10 और 1, कितना जाएगा, 11, 527 इस सवाल का इसे साथ से मत जोल देना भई, साथ में जो digit अपने यूज़ कर ली, वो यूज़ नहीं हो रही थी, यहाँ पर 7 और 5 को जोड़ा, फिर 5 और 9 को जोड़ा, फिर 9 और 1 को जोड़ा, 1 क्या कि कुछ नहीं था, तो अपन ने कुछ नहीं किया, ठीक है, 9 और 1, 10 और 11, सेही है, ग्यारा 527, साथ किया, फिर 7 और 5 बाराग 2, 8, 9, 5, 14 और 1, 15, 5, 8, 9, 10, 10, 10, 11, सेही है, अगर मुझे 111 का मल्टिप्लाइ करना है, ठीक है, अब ये 11 का मल्टिप्लाइ खतम हो गया वई, 111 का करना है, 111 का एक तरीका क्या है, कि मैं इस 111 को स्प्लिट कर दू, 100 प्लस 11 से, किस से कर दू, 100 प्लस 11 से, तो असान हो जाएगा, तो 68 इंटू 100 करेंगे, कितना आएगा मेरे पास में, 6, 8, 00, और उसके बाद 11 से मल्टिप्लाइ करके, इन दोनों को जोड़ दूँगा, तो 11 से 68 में मल्टिप्लाइ करो, कितना आएगा, 8, 8 और 6, 14 का 4, हासिल कितना मेरे पास में, 676, 7 में 00, और उसके बाद 676 का 11 में मल्टिप्लाइ, 6, 7 और 6, 13 का 3, हासिल 1, 7 और 6, 13 का 3, 13 और 14 का 4, हासिल कितना 1, 6 के आगे, कुछ नहीं मतलब, 7, कितना आएगा, 6, 3, 10, 7, 7, 14, 15, और उसके बाद 7, 7, 5, 6, 6, 3, 6, इस सवाल का उत्तर होगा, तो 11 का कैसे करना है, उसको स्प्लेट कर लो, 100 प्लस 11, एक और तरीका है, कि उसको जोड़ दो, इन डिजिट्स को जोड़ के, लेकिन उसमें confused हो जाए कि मतलब नहीं है, जब इस तरीके सा रहा है, तो एक दो सेकंड कम लगेंगे, और हो सकता है, आप भूल जाओ, इसलिए, मैं ऐसा त आगे चलेंगे, कि दो संक्या, जिनका अंतर कितना हो, एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पांच कब बन सकता है, यसे शे कब बन सकता है, साथ कब बन सकता है, कितना भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, जैसे मैंने कहा, कि दो consecutive number है, 14 into 15, consecutive number का मतलब क्या होते है, दो लगा कर देंगे, और उसमें से, वोही number 8 कर देंगे, जैसे मैंने क्या कहा, कि 14 into 15, तो इसमें छोटी संक्या कुन से ही, 14 है, तो 14 का square करूँगा, कितना आएगा, 196, और उसमें क्या कर दूघा, 14 का square, plus कितना करूँगा, मैं 14, 14 का square, 196 होता है, इसमें 14 जोडा मेंने, कितना अगर मेरे पास में difference कितना हुआ, तो हुआ, अभी मैंने क्या कहा, कि मेरे पास में difference एक हुआ, या फिर consecutive number है, तो मैं क्या करूँगा, छोटी संक्या का square कर दूँगा, और उसमें वही संक्या जोड़ दूँगा, लेकिन अगर मैंने कहा, कि भाई, दो ऐसी संक्या है, जिनके बीच का difference कितना है, दो है, तो आप ये number बताओ मुझे, कि इन दोनों के exactly बीच में कौन सा number है, तो आप बोलोगे 18, इन दोनों के exactly बीच में number कौन सा है, 18, तो मैं क्या करूँगा इसमें इस बार, कि जो 18 है, तो 18 का square, और 7 में मैं मैं minus करूँगा, क्या minus करूँगा, 17 और 18 18 में कितने का difference 1 का, 18 और 19 में भी कितने का difference 1 का, तो मैं 1 का square minus करूँगा, क्या करूँगा, 1 का square, आप बलोगे, भाई, 1 का square करो, या 1 करो, एक ही बात, एक ही बात है, लेकिन आगे अभी ये चीच काम आएगी, ठीक है, तो 18 का square कितना होता भाई, 324, और 324 में इसे 1 323 बच जाएगा, अगले सवाल पर चलते हैं, अगला सवाल क्या कर रहा है, अगला है बोल रहा है कि इनके बीच का difference 3 है, अगर बीच का difference 3 है, तो मैं exactly ये नहीं बता सकता है, कि मेरे पास में इनके बीच में number क्या होगा, अगर बीच का difference है, तो आपको इस case में क्या करना है कि जो 23 से जो सबसे छोटी संक्या है उससे एक बड़ी संक्या लेनी है तो एक बड़ी संक्या कुन सी होगी मेरे पास में 24 होगी तो 24 का square और इसमें क्या करना है? 8 करना है क्या करना है? 8 करना है क्या 8 करूँगा मैं? जो 23 से एक कम संक्या होगी मैं क्या कर रहा हूँ कि जो छोटी संक्या है उससे एक बड़ी संक्या का square ले रहा हूँ और उसमें जो छोटी संक्या है उससे जस्ट एक छोटी संक्या को 8 कर रहा हूँ तो 24 का square कितना वजाएगा मेरे पास में 22 कितना वजाएगा 22 इन दोनों के exactly बीच में कुन सा नंबर है आप मुझे बताएंगे exactly कौन सा नंबर हो गया 36 होगा वही कितना होगा 36 होगा क्योंकि 34 से यह ज्यादा है और यह दो कम है तो इस बार में क्या करूँगा 36 का square करूँगा अब यहाँ बताओ यह वाले situation create हो रही है यह वाली हो रही है कि यहाँ भी क्या था exactly बीच में नंबर था यहाँ भी हमारे पास में क्या मिल जाएगा exactly बीच में नंबर मिल जाएगा यहाँ पे 17 और 18 या 18 की बीचे एक का difference था यहाँ पे difference कितना मंदा है मेरे पास में दो मतलब इस बार में क्या करूँगा difference के square को minus कर दूँगा 36 का square कितना होता है 1296 और 1296 minus 4 करूँगा कितना आ जाएगा मेरे पास में 1292 ठीक है clear हुआ तो इन चीजों की practice करो भाई इतनी सारी चीजे में एक साथ आपको बता तो रहा हूँ लेकिन आपके अंदर कितना जा रहा है आपकी capability क्या है और आप पे अपने हिसाब से ही कुछ number लिखने है मैं अलग से कुछ इहां कोई exam में उगरा थोड़ी लाए मैंने खुद ने बनाए ते number तो आपको अपने हिसाब से कुछ number लिखने है उसके बाद calculator में calculation करके देखो कि यह सही है या नहीं और फिर अपने हिसाब से अपने जो trick सीखी है या फिर trick सीखो concept के दो कुछ भी के दो अपने जो सीखा है उसको लगा के देखो अंसर में इस करना बहुत ज़रूरी है यह तो सभी को पता होगा कि अगर दो digit के number में 101 का multiply करता हो तो वो digit क्या होगी अपने आप में repeat होगी जैसे मैंने कहा कि अगर मैं AB में 101 का multiply कर रहा हू तो यह अपने आप repeat हो जाएगी AB AB यहाँ पर क्या है 37 into 101 है तो यह क्या हो जाएगा मेरे पाफ में 37, 38 into 101 है तो कितना होगा 6, 8, 6, 8 अगर 1001 से multiply कर रहे हैं यह बता है मैंने आपको 101 से multiply करना अगर मैं कहूँ के 1001 से कर रहे हैं और तीन नंगों किसन क्या है ABC into कितना कर रहा तो क्या होगा ABC ABC मतलब यह भी अपने आप क्या करेगी repeat करेगी तो 383 into 1000 कर रहे है मतलब कितना होगा 373, 373 अगर मैंने कहा 6, 8, 7 को 1001 से multiply कर रहे हैं तो कितना हैगा मेरे पास में 6, 8, 7, 6, 8, 7 तो यह था 101 और 1001 से multiply कर रहे हैं जैसे मैंने कहा 5 भी अबाज्य संक्या और 100 से तुरंत बड़ी अबाज्य संक्या का गुणनफल बताओ, अब आपको पता होना ही चाहिए कि यहां पर प्राइम नंबर क्या होती है और 100 से बड़ी जो पहली प्राइम नंबर हो क्या होती है तो वह तो मैं बता रहा हूं कि 100 से तुरंत बड़ी जो अबाज्य संक्या है व 2, 3, 5, 7 और उसके बाद 11 9 अवाज्य संक्या नहीं होती, 2 होती है 2 को आप यह समझ लोगे even number है, 2 prime number नहीं है तो 2 prime number होती है और उसके बाद 9 prime number नहीं होती वो हमारे पास में होती, क्योंकि उसका 3 एक multiple है तो 11 into 101 करूँगा तो कितना आजागा मेरे पास में 1111 अब यहां पर 11 का भी multiple use हुआ है 101 का भी, अगर दोनों में से आपको एक भी बता था, तो आप तुरंट इस सवाल को टिक करके आगे बढ़ जाते हैं ठीक है common multiply की बात करता हूं common multiply के साथ अगर दो संख्या का बेस से में, जैसे 28 और 22 और उनका जो last unit digit है, उनका sum 10 बन रहा है जैसे 8 और 10 तो diet इसका आपन क्या कर सकते हैं multiply कर सकते हैं, कैसे? इनका unit digit का multiply बताओ, 8 दोनों कितना हो जाएगा 16 और 2 से 1 बड़ी संख्या 2 से बड़ी संख्या कुण सी? 3, तो इन दोनों का multiply कर दो 3 दोना कितना हो जाएगा, मेरे पास हमें 6 कितना आजाएगा, 600 छोला अगर मैं 34 इंटो 6 की बात करूँ तो यहां भी क्या है, बेस से में 3 और 3 है और इनका unit digit का समय में वो भी कितना बन रहा है, 10 बन रहा 6 और 4, 10 तो डारेक्ट मुल्टिप्लाइ कर देंगे unit digit का अगर मैं multiply करूँगा 4 इंटो 6 कितना जाएगा, मेरे पास में 24 बनेगा, और 3 से 1 बड़ी संख्या कितने होती 4, तो 4 तीय कितना जाएगा, मेरे पास में डिजट से जाथा क्या multiply मेरे पास में नहीं आता 3 डिजट का आ जाता है maximum, लेकिन maximum case में होता है, लेकिन 99% case में क्या होता है, 2 डिजट into 2 डिजट, इस से जादा नहीं आता, तो अगर आपके पास में 2 डिजट बन रही है, जैसे 68 into कितना है, 82 2, तो आपको क्या करना है, कैसे multiply करना है, जैसे, मैंने क्या खाए, इसका unit digit का multiply करो पहले, 8 into 2, एसे multiply करना है इसे multiply करो, 8 into 2, कितना हो जाएगा, 16, 16 का चाहिए हासिल 1, उसके बाद फिर क्या करना है cross में multiply करना है, एक काम करते है, question को open क्या करो इस वाले color से लिखते है, digital चीज का use करेंगे, जैसे मैंने क्या कह रहा तामे, आपको क्या करना है, पहले इसे multiply करो, 8 into 2, कितना होगा 16, 16 का 6 हासिल कितना जाएगा, एक उसके बाद फिर क्या करना है, cross में multiply, जैसे 8 into 8 कितना होगा 64, और 6 into 2 कितना होगा 12, तो आपको याद रखना है कि 64 और 12, दुनों के क्या करना है, जोड़ना है तो 64 और 12 कितना होगा, 76 76 में एक जोड़नों का कितना जाएगा मेरे पास में 77, 77 का 7 हासिल कितना लेंगे, फिर 2 लेंगे, उसके बाद फिर क्या करना है, एसे, एसे मल्टिपलाई करना है, तो 6, 8, 48 48 और 47 कितना में जाएगा मेरे पास में 57, तो 57, 66 S का अंतर आईगा, मैंने कहा कि मुझे करके बताओ 23, एक पहला सवाल था वही, इसका इसको देते हैं, पहला सवाल है एक दूसरा सवाल है, एक यहा है तीसरा सवाल है, और एक चोता सवाल है और एक पांच वा सवाल है 23, मेरे पास में मान लो मुझे करना है, 33 करना है, तो कैसे करेंगी बताओ, इसको एक बाद ट्राइ करो उसके बाद फिर सोलुशन देगो मैंने कहा, पेले एसे मल्टिप्लाइ करना है, तो 3 तिया कितना हो जाएगा 9 आजाएगा, कुछ भी हासिल नहाएगा, उसके बाद फिर होरिजों टेले, 3 तिया 9, 3 दूनी 6 9 और 6, 15 का 5 कितना आजाएगा, हासिल एक आजाएगा, उसके बाद फिर एसे मल्टिप्लाइ करना है 2 तिया 6 और 7, 759 सवाल का ठीक है, आ रहे समझ में, कि अगर कहीं पे कोई भी ट्रिक नहीं लग रही है, ओभी मैंने बता दिया 90 परसेंट चीजों में तो इन में से कुछ ना कुछ तो लगेगा ही लगेगा अगर कुछ नहीं लग रहा है, तो फिर एवाली चीज तो कहीं नहीं गी है ठीक है चलें आगे, उसके बाद क्या करना है, डिवाइट करना है देखो, डिवाइट का मैंने अभी सीधा सरूल बताया था कि जो आपने चीजे मल्टिप्लिकेशन में सीखी है उसी का यूज डिवाइट में करना है इसका ही मैं डिवाइट में दिखा था हूँ, देखो मैंने क्या बताया था अभी आपको कि बस 5, 25, 125 दिखे, उनको 0 बना दो पहले उपर 0 बना रहे थे, अब नीचे बना लो जैसे मैंने क्या कहा, कि 37 इंटू 5 है तो 5 को मैं मुझे 0 बनाना है मतलब क्या करना पड़ेगा, उपर नीचे 2 से मल्टिप्लाइ करने का पड़ेगा तो 2 इंटू बते 2, यह आ जाएगा यह आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा यह आया मेरे पास में, इसको मैंने यहाँ पर लिख दिया 37 बटे 5 इंटू 2 इंटू 2 तो 37 का डबल कितना आ जाएगा, 4 बटे कितना, 2 मतलब कितना आ जाएगा, 7.4 कितना आ जाएगा, 7.4 तो इस बार मैंने क्या बताया आपको कि भाई कुछ नहीं करना है 37 का double करो जो संक्या दिये उसका double करो और उसके बाद एक के बाद point लगा दू जैसे मैंने कहा कि अगर मुझे 68 में 5 का भाग देना है तो 68 का क्या करूँगा मैं double करूँगा उसके बाद एक के बाद point लगा दूँगा तो 68 का double कितना 136 उसके बाद एक के बाद point मतलब कितना आ जाएगा 13.6 जाएगा ऐसे यहाँ पर देखे अगर अगर अपन 137 बटे 25 है 137 बटे 25 का मतलब क्या हुआ कि मुझे उपर नीचे नीचे 0 बनाने मतलब 4 से क्या करना पड़ेगा मुझे 4 से divide और 4 से गुना करना पड़ेगा तो 137 इंटू 4 करेंगे उसके बाद 2 के बाद point लगेगा अगर नीचे 25 है तो 2 0 बनेगी मतलब 2 के बाद point लग जाएगा तो 137 का 4 गुना करना है 137 का 4 गुना और बटे कितना आजाएगा मेरे पास में 100 अब देखो 137 चार का multiply करने मतलब जाना क्या करना 13 इंटू 4 करेंगे कितना आजाएगा 520 उसके बाद क्या बचना मेरे पास में 7 7 चोक कितना आजाएगा 28 तो 520 पे 8 जोड़ों को कितना आएगा 548 548 बटे 100 मतलब 5.48 इस सवाल करता होगा ऐसे ही क्या दिया है मैंने 162 बटे 125 मतलब कितना आजाएगा मेरे पास में 162 इंटू 8 बटे कितना आएगा 125 इंटू 8 मतलब नीचे कितनी 0 बनेगी 30 मतलब इस बार जो पॉइंट लगाऊंगा में वो कितने के बाद लगाऊंगा तीन के बाद पॉइंट लगाऊंगा तो 162 इंटू 8 कर रहे तो 168 कितना होगा 168 होता है मेरे पास में 128 मतलब 1280 1280 बटे कितना आजाएगा मेरे पास में 1296 कितना आजाएगा 1296 सही हा ना 168 इंटू 828 कितना है 1.296 ठीक है आई बाद समझ में चले आगे तो यह अपना डिविजन हो गया वही 525 और 125 का उसके बाद 15 का डिविजन देख लो 15 का डिविजन में आपको खाली एक ही करके बता रहा हूं यह गलत आ गया वही इसको मत देखना इग्णोर कर दो जिसे मैं क्या कर रहा हूं कि 4509 म बनेगा तो क्या करो सिधी से बात है उपन नीचे 2 से मुल्टिप्लाइ कर लो उपन नीचे किस से मुल्टिप्लाइ कर दूँगा मैं 2 से मुल्टिप्लाइ कर दूँगा 2 से मुल्टिप्लाइ अगर मैंने यहां पर किया तो कितना बनेगा 45 का डबल 90 और 9 दुनी कितना बने तो आपको लास्ट में अगर पांच दीखे इसका सीधा सा मतलब आपको 0 बनानी है ठीक है और अगर 2 से 4 से और 8 से भाग दे रहें यही पर मैं बता देता हूं आपको अगर मैं 2 से डिवाइट कर रहा हूं मतलब आदा कर रहा हूं जिसे 68 बटे 2 या फिर मैंने कहा वही के 1114 ह 4 से भाग दो तो 68 का आदा करना है मुझे 2 से बाग देने का मतलब आदा करो कितना जाएब 3 सका आदा करना है तो किसे करेंगे इसको किसे करें एकाजार पलस 114 में 1000 का आदा कितना अचावन मतलब 59 applied 27 सबाइलका उसके बास बाद 888 मेंkaaे क्या करना है जाल से भाग देना है तो कैसे split करेंगे इसको भाई देखो अगर 5,000 है 5,000 का मैं आदा करूँगा कितना बनेगा पास में 1250 कितना बन गया 1250 इसको मने ही मन में रख लेंगे उसके बाद 836 है 836 का आदा करेंगे अपन कितना बनेगा मेरे पास में 418 और 418 का फिर से आदा करूँगा में तो कितना बनेगा मेरे पास में 209 बन जाएगा 209 मतलब कितना आ जाएगा 1460 कितना आ जाएगा 1460 अगर आप 4 का भाग देने जाते तो फिर थोड़ी समस्या होती इसे मन ही मन में अपन कर सकते हैं प्रेक्टिस के थ्रू जितना जादा आप चीजों को मन ही मन में करोगे पैन कम यूज करोगे कैलकुलेशन में शुरू में पैन यूज करनी है लेकिन जब आप इसके आदी हो जाए आदी का मतलब कि एक मेन आपने अच्छी खासी प्रेक्टिस कर ले उसके बाद फिर केलकुलेशन को मरही मन में करना सीको ठीक है तो अपना डिविजन के ट्रिक होगे उसके बाद आपन आगे चलते हैं आगे है अपना स्कॉयर के ट्रिक स्कॉयर में पेले में वो बता रहा हूँ जिनकी यूनिट डिजिट क्या होती है पांच होती है अगर जिनकी यूनिट डिजिट पांच होती है इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा काम बहुत असान हो जाएगा जिसे मैंने का 5 का स्कॉर 5 का स्कॉर कितना होगा मेरे पास में 25 यह तो सभी को पता होगा अब 5 का स्कॉर 25 है लेगी न अगर मुझे 25 का स्कॉर निकालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा इसके लास्ट में डिजिट बताओ कितनी है 5 है 5 का स्कॉर लिग देंगे तुरंट 25 ठीक है और इसके बाद में यहां पर कितना है 2 है तो 2 से तुरंट एक बड़ी संक्या कितनी होती है 3 होती है तो 3 इंटू करूँगा कितना आजाएगा मेरे पास में 6 क्या किया मेरे डबल के से रिपीट हो गया इसको बुल जाओ इसको देखो 35 35 में 5 है लास्ट में कितना आजाएगा 25 और 3 से तुरंट एक बड़ी संक्या क्या होती है 4 होती तो 4 इंटू कितना कर दूँगा मैं 3 कितना आजाएगा 1225 यहां पर देखो 5 लास्ट में 5 है 5 का इसकोर कितना 25 4 से एक बड़ी संक्या कितना 5 है 5 जो कितना आजाएगा 20 है जाएगा मतलब 2025 इस सवार का उता हो जैसे और भी सवाल है अपने पास तेंशन मतलब 55 है 5 का इसकोर कितना 25 है और 5 से एक बड़ी संक्या क्या तीछे होती तो 6 पंजे कितना आजाएगा 30 आजाएगा अब इनका सब का सवाल आप मुझे कमेंट में बताओगे अब यहाँ पे में 95 का जरूर बता रहा हूं कि 95 का स्कॉर कितने निकलेगा मेरे पास में 25 आजाएगा और 9 से 1 बड़ी संक्या कितनी 10 तो 9 इंटो 10 कितना आजाएगा मेरे होते 11 तो 11 इंटो 12 कितना होता मेरे पास 132 तो 132 और साथ में 25 इस सवाल का उत्तर होता है 115 का स्कॉर इसे आप 125, 135 कितने भी बड़ी संक्या का स्कॉर निकाल सकते हो अगर लास्ट में 5 बन रहा है तो अगर लास्ट में 5 ना बने तब केसे निकालेंगे बताओ तब हम देख जितने पास 4 के पहरेंगे जो संक्या पहले 100 के नजदी के मतलब 100 बस है तो पहले हम देखेंगे कितनी कम है चार को के से लिख सकता हूँ 0 4 square का मतलब क्या होता है 2 into 2 मतलब 2 digit लिखनी है अपने को उसके बाद हमें यह देखना है कि कितनी कम थी कितनी कम थी वही 2 कम थी तो इस number में से जितनी कम थी उतना minus कर दो तो 98 में से कितना minus करूँगा मैं 2 minus करूँगा क्योंकि यह 2 ही कम थी 98 में से 2 जाएका कितना बचेगा 96 तो इस सवाल का उत्तर होगा जिसे इस सवाल को अगर अपन देखे तो यह 100 से 15 कम है तो 15 का square बताओ कितना आएगा 15 का square बताओ कितना आएगा 15 का square होता है मेरे पास में 225 कितना होता है 225 होता है 15 कमता तो 85 से में कितना माइनस कर दूँगा 15 माइनस करूँगा 85 में से 15 माइनस होगा कितना बचा 70 लेकिन मैं इस बार 70 नहीं लिखूँगा क्योंकि मेरे पास में हासिल का 2 भी बचा था तो 70 और 2 कितना आ जाएगा मेरे पास में 72 तो 72,25 इसाओ का उता है यहां पर हमें एक्ज़ेट दो डिजट मिल गई अब यह अगर ज़्यादा था तो इसमें क्या करूंगा मैं जोड़ दूँगा सीदी सी बात है जो कम था उसमें से माइनस कर रहे थे तो जो ज़ादा है उसमें क्या करना पड़ेगा अपने को देना पड़ेगा तो 104 और 4 कितना हो जाएगा? 108 कितना हो जाएगा? 108 हो जाएगा सेम इसे ही एसे करेंगे कि 19 का स्कॉर कितना हो दा है मेरे पास में? 361 तो लास्ट डीजिट क्या है? 61 है 3 को ऐसे रखेंगे मन में 119 में फिर से कितना जोड़ दूँगा? सेम नमर जो जितना जादा था कितना जादा था? 19 जादा था तो 119 प्लस 19 करूँगा कितना आ जाएगा? 138 आ जाएगा और 138 में में 3 जोड़ूँगा कितना आ जाएगा? कितना आ जाएगा 141 आ जाएगा कभी कभी क्या करता है algebra में आपको दे देता है कि भाई x प्लस 1 बाई x बराबर मेरे पास में 9 है कितना है 9 है तो आपको x की पावर 4 प्लस 1 उपॉन x की पावर 4 बताने देता है अगर आपने algebra पड़ा हो तो वहाँ पे square वाली चीज़े आपको याद होनी चीए क्योंकि unit rigid भी हो same दे देता है ठीक है यह बताओंगा नहीं में करके आप सोचरों algebra भी यहीं सिख लेंगे यह हो गया मेरे पास में 100 जिसका बेस होता है अगर आपको एक दो example और देखने है तो जिसे में ने कहा 86 का मैं बता देता हूं कि 86 का किसहने निकालेंगे कितना कम ए ہے 14 कम है 14 कोई कितना होथा है 196 तो में ने last में कितना रिका yapεις 196 eлей पो यह इसे रहने दिया 86 सो से कम था कितना कम था 14 कम था मैं 86 में से कितना माइनस कर दूगा 14 कितना मचेगा 72 72 और एक कितना आ जाएगा 73 96 ठीक है कर लोगे बहुत आसान चीज़े 100 से नजदीक वाली चीज़ अब अपन देखेंगे 50 से नजदीक अगर 50 से नजदीक वाली चीज़ देखनी है अब एक बात तो याद रखना है कि जो 50 से वो 100 का कितना है आदा है अगर यह चीज़ याद रखोगे तो इस के ट्रीक याद रखने में बहुत असानी होगी सेम चीज़ देखेंगे कि भई जो 58 है वो 50 से कितना जदा है कितना जदा है 8 जदा है तो मैंने क्या लिखा 8 का स्कॉर लिखा कितना 64 तो यहाँ की जो दो डिजिट है वो लिखगी मैंने 64 लिख दी अब क्या करूँगा मैं सेम चीज यहां पर करूँगा कि अठावन में कितना जोड़ूँगा आठ जोड़ूँगा अठावन में कितना जोड़ना पड़ेगा मुझे यहां भी आठ ही जोड़ना पड़ेगा जिसे यहाँ पर दो box बना लो इसमें ताकि आपको ज़्यादा आसानी स्याद रखेगी 58 प्लस क्या कर दूँगा मैं 8 यह करूँगा यहाँ भी सेम चीछ करूँगा कि जितनी ज़्यादा संक्या है उतनी कर दूँगा लेकिन इस बार क्या होगा कि जो 50 बेसे 100 से कितना कम है यह 100 से 100 का आदा है सुरी कम नहीं देख रहे है अपन आदा देख रहे है जिसे मैंने क्या लिखा यहाँ पर 58 प्लस 8 लिखा था और दूसरे यहाँ पर यहाँ पर क्या लिखा था मैंने 64 लिखा था तो मैं क्या कैरहा हूँ कि जो 50 सेrich Success का कितना है? आदा है मतलब इस वाले number को भी क्या होना पड़ेगा? आदा होना पड़ेगा क्या होना पड़ेगा? आदा तो 80 का मैं 8 जोड़ें के कितना बनेगा? मेरे पास में 66 66 का आदा कितना ओजाएदा है कि मेरे पास में 33, तो इस सवाल का आंसर जो बनेगा 33, कितना बनेगा 6, 4 बनेगा, जिसे मिने कहा 47 है, 47, 50 से कितना कम है, 3 कम है, तो मैं यहाँ पर क्या लिकूंगा, 3 का square कितना होता है, 0, 9 होता है, अब तो direct पता चल रहा होगा आपको, और 47 में से कितना minus करूंगा, मैं 3 minus करू जाएगा 44, और 44 का आदा कितना होता है, 22, 7 में कितना, 0, 9, 36 को अगर आपन देखेंगे, 36 को देखो भई, 36 को पहले बनाओ, उसके बाद फिर solution देखना, 36 को बनाओ, कितना कम है, अपने पास में इस से, 50 से, 14 कम है, तो 14 का square कितना होगा, मेरे पास में 196, कितना होगा, 196, तो साथ में क्या करूँगा, मैं इसका आदा कर दूगा, साथ में क्या कर दूगा, इसका आदा, तो 36 माइनस 14, कितना बनेगा मेरे पास में, यह बनेगा 22, और 22 का आदा कितना, 11, और साथ में कितना है, एक कोलम में, मुन 96 है, लेकिन मुझे यहां से तो 96 ही उठाना है, कितना उठाना है 96 उठाना है तो फिर 1 बचा इसका क्या करेंगे यह हासिल के रूप में लेंगे और इसको इस में जूड देंगे तो 11 कितना हाय मेरे पास मैं 12 56 कितना हाजाए गर गर तो अगर एक से सो तक इसक्वाइर आते हैं तो भाई इस से अच्छी trick आपको कोई मिलेगी ही नि अगर आपको direct निकालनी है तो direct निकालने का भी तरीका मैं आपको बता देता हूँ कैसे निकलेगी अगर आपको यह नहीं देखना base वगेरा यह जो trick रहेगी यह सभी में रहेगी trick नहीं वह basically formula है जैसे आपको पता होगा कि जो a plus b का whole square है वो क्या होता है a square plus b square sorry यह नहीं होता यह होता है मेरे पास में a square plus 2ab plus कितना होता है b square तो जो 2ab extra मिल रहा है कि मिल रहा है मित्रों हो 2ab मेरे पास में extra मिलता है कहां से आता है पता नहीं कहां से आता है मुझे में नहीं पताओ, बताओंगा कभी, एलजेबरा पढ़ाओंगा, तो बताओंगा कि 2AB क्यों आता है, कि A plus B into A plus B कर रहे हैं, तो जो multiply होता है, तो A का A में होगा, फिर A का B में होगा, फिर B का A में होगा, यसे होगा, जैसे मैंने कहा कि मुझे 63 का square बताना है, क्या बत है, तो 6 into 3 into साथ में इस दो का भी, तो 6 ती 18, 18 का double कितना जाएगा, 36, हासिल कितना जाएगा, 3 आएगा, उसके बाद भी 6 का square बोड़ो, 6 का square 36, 36 और 3 कितना जाएगा, मेरे पास में, 39, तो 3, 9, 6, 9 इस सवाल का उत्तर होगा, जैसे मैंने कहा 64 का square बता हूँ, आप 4 बना, 6 का square 36, 4 कितना जाएगा, 40, 9, 6, अब ऐसा नहीं है, मैंने 63, 64 लिखा तो इस पे लगेगी, सब पे लगेगी, बस आपको पता होना चाहिए, क्या करना है, पहले का square एग डिजिट लिकी, उसके पास भी दोनों का आपस में multiply, उसका double, जो भी हसिला है, उसको जो फिर एक को 4 बार repeat किया, एक को 5 बार repeat किया, जैसे यहाँ पर 3 हुआ है, जैसे यहाँ पर 6 हुआ है, तो कभी का बार examiner इन पर ही सवाल बना देता है, तो इसको केसे करेंगे, जैसे मैंने कहा 11 का square, क्या होता है, 1, 2, 1, 120, सभी को पता है, अगर मुझे 111 का square करना है, तो कितना होगे मेरे पास में, 1, लेकिन यहाँ पर 11, एक कितने पार बार था मेरे पास में, 2 बार था, तो मैंने क्या लिखा, 1, 2, उसके बाद फिर एक कम लिख दिया, यहाँ पर एक कितनी बार है, 3 बार है, तो मैं क्या करूंगा, 1, 2, 3, फिर पीछे जाओंगा, कितना जाए एक, दो, तीन, चार, पांच, फिर पीछे जाएंगे, चार, तीन, दो, एक, अब यह मत पूछना कैसे आएगा, यह ट्रिक है भाई, ठीक है, अब ऐसे इसको देखो, अगर यहाँ पर तीन का स्क्वार लिखो में, तो तीन का स्क्वार कितना होता है, 0, 9, कितना होता है, 0, 9, 9 नहीं होता है, 0, 9 होता है, 33 का अगर मुझे स्क्वार करना है, तो क्या लिखना है, 0 लिखना है, 9 लिखना है, कितना लिखना है, 0 लिखना है, 9 लिखना है, इसमें देखो, 3 कितनी बार है, 3 कितनी बार है, 2 बार, लेकिन मुझे क्या करना है, 9 से 1 कम, कितना होता है, 8, और 0 0 से 1 बढ़ा, कितना होता है? 1 होता है, इनको 1 बार लिखना है, जैसे मैंने 333 कहा, तो 333 मतलब, 0,9 तो आए गई आएगा, उसके बाद इसमें 3 कितनी बार है? 3 बार है, तो मुझे 2 बार लिखना है, 9 से 1 कम, कितना? 8, 8, 0 से 1 बढ़ा कितना होता है? 1 होता है, तो इसको भी मै कितने बार लिकों गा, दो बाँ, जैसे यहां पा, 3333 है, तो यहां पे फिल से मैंने लिखा, 009, यहां पे, 4 बार 3 है, इस बार कितनी बार आएगा, 3 बार आएगा, 9 से 1, 40, 8, 58, 0 से बाड़ा, एक, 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 तीन बार आया, तो यह 3,333 स्क्वार है और यह 133 का equipo यह 6 का स्क्वार करेंगे 6 का कितना आ जाएगा मेरे पास में? 36 यहाँप बी 16? 36 6 से एक क्योटा कितना 5 , 3 से 1 कितना आ जायागा चाल, यहाँ पर दो बार 6 था इसलिए एक बार ऐसा किया आगर यहां पर 3 6다고 होगा मैं तो मैं फिर से देखूंगा अगर मैं यहां आजाएका 3 और 6 यहां पर चार बार चेहे तो किया यहां पर कितनी बार आएगा तीन बार तीन बार तो कभी-कभी एक्जामिनर डारेक्ट इन पर सवाल बना देता है एक सावल है भी उसे मैं शोट में डालूँगा देखना क्यूब को और देख लेंते हैं क्यूब क्या होता है क्यूब का खाली में एक क्यूशन बताऊंगा उसके बाद आपको करना है क्योंकि समय हो गया अपना A प्लस B का होल क्या होता है मेरे पास में A Q plus 3A SQUARE B plus 3AB का SQUARE PLUS मेरे पास में क्या होता है B Q होता है बस इसी फॉर्मुले पर बेश्ट है और Q का इतना ज़्यादा अपने पास में होता नहीं है लेकिन 1 से 20 तक जो Q Use होते हैं वो 1 से 20 तक क्यों होते हैं जो कि हमें usually पता होते हैं लेकिन फिर भी सीख लेते हैं, calculation के part है तो, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है A cube, यह फिर एक काम करता हूँ, मैं आपको direct बताता हूँ, जैसे मुझे 23 का cube निकालना है, तो आपको यहाँ पर लिखना है 2 का cube, और यहाँ पर अंते में लिखना है 3 का cube, क्या होता ह 2 का cube क्या होता है मेरे पास में, 8 होता है, 3 का cube क्या होता है मेरे पास में, यह होता है 27, कितना होता है 27, उसके बाद में क्या लिखा है देखो, A square B, इस 3 को भूल जाओ, खाली क्या देखो, A square B, A square मतलब 2 का square into 3, कितना बनेगा मेरे पास में, 12 बनेगा, उसके बाद देखो, क्या बला है 3ab2, 3 को बोल जाओ, फिर से देखो, b2, मतलब 9, 9 दूनी कितना हो जाएगा, 18, उसके बाद, जो, जिसका आपन ने cube किया है, उनको नहीं छेटना है, जो बीच वाली संक्या है, उनको डबल कर दो, 12 का डबल कितना, 24, 18 का डबल कितना हो जाएगा, 36 जाएगा, बस सबको जोड देना है, एक एक डिजिट लिखनी है, जैसे 27 का में कितना लिकूंगा, 7 लिकूंगा, उसके बाद मेरे पास में कितना बच जाएगा, 2 बच जाएगा, उसके बाद फिर से जोड़ो, 18 into 36 कितना बनेगा, 54 बनेगा, और 54 में अगर में 2 को 8 कर दोंग, कितना बन 56, 56 का मेंने कितना लिका किवन, 6 लिका, कितना बच जाएगा, 5 बन जाएगा, कितना बच जाएगा, 5, 12 और 24 को अगर जोड़ेंगे अपन, कितना बनेगा, 36 बनेगा, कितना बनेगा, 36, 36 और 5 कितना हो जाएगा मेरे पास में, 41, हासिल कितना बनेगा, 4 बनेगा, और 8 और 4 क कि क्या आंसर आए, क्योंकि मुझे भी पता चले है कि आप अंते तक पोच पा रहे हैं कि नहीं पोच पा रहा है, वरना इतना सारा अगले वीडियो में हो सकता है किसी टोपिक का एक कंसर्ट उठा ले या फिर इस्टेटिक सी पढ़ा दे तो अगले वीडियो में देखें कि क्या पढ़ना है और अगर आपको कुछ पढ़ना है तो कमेंट कर सकते हो आप खोली उसमें पेसे तो लगने रहे के लगते हैं YouTube आगले वीडियो में तब तक लिए धिनक्यू धिन्क्यू धन्यवाद टेक केर